से अगर आपको ज़्यादा पावर चाहिए तो इस तरीके से प्रेस करके यहाँ पे ये टाइट कर दीजिए, आपका पीसीबी जो है अच्छे से टाइट होकर होल्ड हो जाएगा। आज कुछ ज़्यादा ही ठंड है दोस्तों। तो फाइनली आज ठंड के मौसम में हमारे पास एक यूनिक और एक एक गैजेट आया है जो कि Electronics का, इसी का ही मैं बहुत दिन से इंतजार कर रहा था। तो नमस्कार दोस्तों, दीप Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर आपको एक बहुत बड़े साइज का PCB stand के बारे में टोटल जानकारी दूंगा और आप इस PCB stand को कहाँ पे कैसे किस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो और इसका बेनिफिट्स क्या है, सारे जानकारी आज के इस वीडियो में आपको पता चलेगा। क्योंकि मैं बहुत दिन से वेट कर रहा था और इसको खरीदने के लिए सोच रहा था कि हमारे पास एक बड़े स्टैंड क्यों नहीं है, क्योंकि जब भी हम लोग कोई Electronics का पीसीबी को repair करने जाता हूँ, असेंबल करना जाता हूँ या कोई कंपोनेंट्स बड़े साइज का पीसीबी के अंदर से डिसोल्डर करने जाता हूँ, तो उस समय हमारा छोटे स्टैंड के जरिए काम नहीं हो पाता है। इसलिए हमने ये वाली बड़े साइज का PCB stand को मंगवा लिया हूँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको भी रियलाइज हो जाएगा और आपको भी पता चल जाएगा कि आपके काम के लिए ये वाली PCB stand काम का है या नहीं, क्योंकि इस टाइप का PCB stand आपको अपने पास एक ना एक रहना ही चाहिए। चलिए मैं इस बॉक्स के अंदर से इस PCB stand को बाहर निकालता हूं और आपको दिखाता हूं कि इस PCB stand के अंदर क्या ऐसा फीचर्स है जो कि हमें इसको लेना चाहिए और हमें कब और कैसे फायदा आएंगे। उससे पहले इस बॉक्स के अंदर इस PCB stand के बारे में कुछ हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में बताया गया है जो कि आप सभी को पता होना चाहिए। वो मैं एक बार बता देता हूं, उसके बाद आपको इस PCB stand को अच्छे से दिखाता हूं। पहले नंबर पे जो बताया गया है कंपनी की तरफ से वो है कि rough adjustment range in height, यानी कि इसका जो हाइट, हाइट की अगर बात करें तो 0 से लेकर 230 mm तक इसका हाइट है। यानी कि आप यहाँ पे सरफेस से इसके ऊपर आपको 230 mm तक हाइट मिलेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा होते हैं। आज से पहले मैं जो PCB stand use कर रहा था, मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि कितना छोटा था, जो कि मोबाइल फ़ोन का स्टैंड था। ये वाला देखिए दोस्तों, इसको मैं बहुत दिन से इस्तेमाल कर रहा हूं। कब? जब भी हमारे कोई छोटा सा पीसीबी के अंदर से कोई छोटा सा आईसी को निकालना है, उस समय हम लोग ये वाली PCB stand को इस्तेमाल कर रहा था। लेकिन जब भी बात आ जाती है बड़े वाली पीसीबी का, बड़े साइज का पीसीबी का, तो उस समय हम लोग इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। इसके लिए हमारे पास और एक PCB holder जिसको बोला जाता है, जिसको आप हेल्पिंग हैंड भी बोला जाता है, उसको मैं इस्तेमाल करता था। ये देखिए, ये आपने काफ़ी सारे वीडियोस के अंदर देखा होगा मेरे ही कि जब भी कोई पीसीबी को मैं होल्डिंग करने की बात कर रहा हूँ या कोई भी पीसीबी को असेंबल करने की बात करें तो इसके इस्तेमाल करते हुए मैं उसको काम का करता था। लेकिन इसके अंदर क्या दिक्कत आते थे कि पीसीबी को इसको अंदर फिक्स करने के बाद जब भी कोई सोल्डरिंग आयरन के जरिए कोई चीज़ सोल्डर करने जाता था या कोई हॉट गन के जरिए कोई चीज़ खोलने जाता था, तो ये इस तरीके से नीचे हो जाता या बहुत सारे प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलता था। इसका कम वजन और इसका जो हेल्पिंग हैंड का इस टाइप का होने के वजह से सारे काम नहीं हो पाता था। इसलिए हमने ये वाली जो PCB stand है हुकी कंपनी की तरफ से मैंने मंगवाया हूँ। तो जब तक आपको ये PCB stand को नहीं दिखाऊंगा तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि ये हमारा कितना काम में आ सकते हैं। इसीलिए इसी बात पे मैं पहले तो इसको बाहर निकलता हूँ अंदर से, उसके बाद इसका फीचर्स के साथ साथ आपको इसका जो क्वालिटी है ये भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर हमें और एक बॉक्स की तरफ से मिल रहा है। तो हमें इस बॉक्स के अंदर से निकलने के बाद सबसे पहले तो ये हमें स्टैंड मिला है, जिसका दो हैंड हमें देखने को मिल रहा है, इस साइड एक और इस, इस साइड एक। ये तो प्लास्टिक का है, लेकिन नीचे वाला जो मटेरियल है ये हमारा मेटल का है। इसको मैं रखता हूँ नीचे। और इसके अंदर और एक छोटा सा बॉक्स दिया गया है, इस बॉक्स के अंदर और भी दो स्टैंड है, ये देखिए, जो कि इसका क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है। मैं बाकी चीज़ को मैं रखता हूँ साइड में। और अब देखिए इसका स्पेशल फीचर से है, इस्तेमाल कर सकते हो मैक्सिमम 250 mm तक पीसीबी को होल्ड करने के लिए। होल्ड का मतलब है कि आप इसके अंदर पकड़ के रख सकते हो, क्योंकि देखिए दोस्तों, जब भी हम लोग कोई छोटे मोटे पीसीबी को ऊपर काम करता हूं तो हम छोटे वाले जो PCB holder है उसके जरिए हम काम कर लेता हूं। लेकिन जब बात आती है बड़े वाले पीसीबी का, जैसे कि हमारा LCD LED TV के अंदर लगे होते हैं, उस टाइप का पीसीबी को होल्ड करने के लिए हमें मार्केट से नहीं मिल रहा था। लेकिन कुछ दिन पहले मैंने ये वाला किसी का रिव्यू देखा, मैंने उसके बाद मैंने ऑर्डर कर दिया इसका इस्तेमाल करने के लिए। तो जब मेरे पास ये आया तो मैं बहुत खुश हो गया, क्योंकि इतना अच्छा इसका क्वालिटी है ना, बहुत ही ज़बरदस्त इसका क्वालिटी है। और जो लोग मेकर है ना, उनको पता होगा कि इसका अहमियत कितना है। जब भी हम लोग कोई भी नया पीसीबी के अंदर कंपोनेंट्स डाल के उस पीसीबी को असेंबल करता हूँ तो उस समय हमारे ये कितना काम आते हैं ये हमें ही पता है, और जो लोग पीसीबी असेंबली का काम घर पर करते हैं उनको पता होगा। उसके बाद इसका अगला फीचर्स की अगर हम बात करें वो ये है कि इसके अंदर कम से कम 20 mm यानी कि 220 mm का पीसीबी को भी होल्ड कर सकते हो। अगर हम इसको इतना इस साइड में हटा लेंगे तो ये हो गया हमारा 250 mm का पीसीबी को होल्ड करने के लिए साइज। अगर हम इसको इस तरीके से छोटा सा कर लेंगे तो आप इसके अंदर मैक्सिमम 20 mm का पीसीबी को आप जो है होल्ड कर सकते हो बहुत ही आसानी से। उससे भी छोटा पीसीबी को आप होल्ड कर सकते हो, लेकिन आप काम नहीं कर पाओगे, क्योंकि इसका जो आर्म्स है ना, ये आर्म्स थोड़ा सा आपको मोटा देखने को मिलेंगे, इसलिए इसके अंदर पीसीबी को होल्ड करने के बाद थोड़ा पीसीबी इधर घुस जाती है, थोड़ा पीसीबी इधर घुस जाती है। इसलिए कंपनी वालों ने रिकमेंड किया है कि आप इसके अंदर मिनिमम से मिनिमम यानी कि कम से कम आप 20 mm का पीसीबी को इस्तेमाल करें इसको होल्ड करने के लिए। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर और भी बहुत सारे फायदा है इसको इस्तेमाल करना, वो भी फायदा मैं आपको बता देता हूँ कि मान लीजिए आपके पास कोई टीवी आया है या कोई भी पीसीबी रिपेयरिंग होने के लिए आया है और उस पीसीबी के ऊपर आप काम करना चाहते हो, तो एक हाथ में आप ले लिया सोल्डरिंग आयरन और दूसरे हाथ में ले लिया सोल्डरिंग वायर, और आप पीसीबी के ऊपर जब भी काम करने जाओगे कि कई बार ये सभी छोटा पीसीबी होने के कारण इधर उधर भाग जाती है। उसके बाद अगर किसी भी पीसीबी के अंदर से जब भी आप कोई भी कंपोनेंट्स को निकालोगे या डिसोल्डर करोगे तो उस समय क्या होता है कि हमें एक साइड एक हाथ में तो सोल्डरिंग आयरन लेना होता है। अगर आपके पास डिसोल्डरिंग पंप है तो एक, एक हाथ सोल्डरिंग आयरन और दूसरे हाथ में डिसोल्डरिंग पंप, तीसरे हाथ में क्या होता है कि ये मुश्किल हो जाती है पीसीबी को पकड़ना, क्योंकि हमारे पास तीसरा हाथ तो होता ही नहीं। इसलिए हमने तीसरे हाथ की तरह इसको मैं इस्तेमाल करता हूँ किसी भी कंपोनेंट्स को खोलने के लिए पीसीबी से, किसी भी कंपोनेंट्स को लगाने के लिए पीसीबी के अंदर। ये सारे फीचर्स हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। और अब मैं आपको बताना चाहूँगा इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला फीचर्स वो है कि आपको ये जो आर्म्स दिख रहा है ना, ये आर्म्स आप 360 डिग्री रोटेट कर सकते हो एक ही साइड से। इसके साथ ही साथ आर्म्स का जो पावर है ना, इस पावर को भी आप कंट्रोल कर सकते हो इस तरीके से। अगर आपको ज़्यादा पावर चाहिए तो इस तरीके से प्रेस करके यहाँ पे ये टाइट कर दीजिए, आपका पीसीबी जो है अच्छे से टाइट होकर होल्ड हो जाएगा। अगर थोड़ा सा आपको लूज या कम पावर चाहिए तो आप इसको जो स्प्रिंग लगा हुआ है इसको आप थोड़ा सा ढीला कर दीजिए तो आपको कम पावर मिलेगा और बहुत ही इजीली आप जो है रोटेट कर पाओगे किसी भी पीसीबी को। तो ये जो फीचर्स है ना, मुझे बहुत ही पर्सनली पसंद आया है, इसीलिए मैंने बहुत सारे वीडियोस देख रहा था इसके बारे में यूट्यूब पर, और उसके बाद मैंने डिसाइड करा मैं इसी को ही लूँगा और अपने लैब पर रखूँगा इसको काम करने के लिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस PCB stand के बारे में सारे जानकारी मिल चुका होगा, कैसे इस्तेमाल करना है ये भी आपको पता चल गया होगा, कैसे कहाँ पे आपका बेनिफिट हो सकता है ये भी आपको पता चल गया होगा। तो अगर आप एक electronics student हो या आप electronics technician हो या आप electronics फील्ड में आना चाहते हो, उसके अलावा भी आप पीसीबी असेंबली का काम शुरू करना चाहते हो, तो मैं आपको कहूँगा कि आप ये वाली एक PCB stand ले लीजिए और अपने पास रख लीजिए, बहुत ही काम आएंगे इन फ्यूचर में। हमारे पास बहुत सारे तो pcb holder है या जो हेल्पिंग हैंड होता है वो भी है, लेकिन इस टाइप का नहीं था, इतना बड़ा साइज का नहीं था, इसलिए हमने इसको परचेस कर लिया हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो के अंदर इस PCB stand के बारे में सारे जानकारी मिल चुका होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी प्रकार के अगर आप वीडियो आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लो ऑल द बेस्ट.